सब्सक्राइब और बेल करें दबाया क्या नहीं दबाया रदबाओ ना अब ये क्या नया रूल है तुम्हारी ब्लैक मिल वाली डिस्क अभी तक हमारे पास नहीं पुछी वाकई आखिर किया क्या है तुम्हें इसके साथ मैंने मैं तो यहीं था तुमने उसको किसके हाथों मग आया था अपने चम्चों के साथ पस्षर्टे वो अब भी तुम्हारे चम्चे हैं नाकी कंपनी के प्रेजडेंट के ये जानके तुम्हारी पटने तो नहीं लगी जनरल मैनेजर कि इस ओर्कनाइजजेशन में तुम बिल्कुल अकेले हो अपनी मौचूदा जॉब और पर्सनल लाइफ के लिए क्या तुम खुद को जिम्हतार तो नहीं ठहरा रहे वो डिस कहा है टाइम क्या हुआ है उससे क्या लेना टाइम के हिसाब से ही तो पता चलेगा कि वो डिस एक जगा मिलेगी या अलग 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 जगा अगर तुझे गेमी खेलना है तो क्यों न कॉफ़ी पीते हुए खेले आए एक जाएगा तो दूसरा आएगा और मुझको अप्रेजल का लालज देगा काफी समझदार लगते हो यह लिए अपना अप्रेजल लेटर इस साल ते भी पीशे साल से भी जादा कर दी है हमीशा अप्रेजल का लालज देखकर मेरा सर चक्रा जाता है मैं अपनी जॉब देखा तुम मुझे मिलना चाहते थे कहूं क्या कहना है मैं देखना चाहता था कि तुम क्या करोगे और तुमने वही किया जो कि मैंने सोचा था उन पाँच इंप्लोईस को कंपनी से निकाल दिया जो कि कंपनी के बेस परफॉरमस थे और अपनी जगा चाटू डेंट को दे दी जो कि चाटने के अलावा और कुछ नहीं करता वो डिस कहा है एचार्ट डिपार्टमेंट तुमको जॉब से हटाना चाता है ताकि सब कुछ पहले जैसा हो जाए पर मैं यह जानता हूँ कि यहां से वापस नहीं जाय जा सकता क्योंकि पूरे मैनेजमेंट को बदल दिया है तुमने हमेशा के लिए फिर तुम मुझे टर्मिनेट क्यों करवाना चाते थे मैं तुम्हें जॉब से टर्मिनेट नहीं कराना चाता तुम मैं जो अपसे निकल गए तो मैं क्या करूँगा वापस डो टो डोर सेल्स करूँगा याद रहें तुम नहीं तुम मैं नहीं तुम हो इंसान हो जो प्रोमोशन के लिए अपने बॉस को ब्लैक मेल करता है आम इंपलोश की तरह बिलकुल बात मत करो तुम के जैसे बिलकुल नहीं हो जाहे कितिनी भी कोशिश कर लो तुम मिन सीनियर मैनेजमेंट के लिए बस एक नमूना हो जैसे मैं अब भी फिलाल उनको तुम्हारी ज़रूरत है आगे जब नहीं पड़ेगी तो वो तुमको निकाल भार फैकेंगे वैसे ही जैसे दूद में से मक्की की तरह वो क्या होता है उनका ट्रैवल रिवार्ड रेकेगनेशन वाउचर्स सब एक नकाब है नकाब उतार फैकते हैं जैसे ही उने कोई नया मुर का मिलता है वो उतने ही अच्छे हैं जितना कम्पनी का M.D. उने रहने देता है मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि जब कॉस कटिंग होती है तो कैसे इस सारा मैनेजमेंट एक दूसरे को नोच खाता है मैं कोई दरिंदा नहीं मैं तुम्हारा होने वाला नया पॉसुम्हारी इतनी सारी पॉलिसीज है पर क्या वो तुम्हें बचा पाएंगी मेरी सिफ एक ही पॉलिसी है वो भी आज तुम्हें तोड़नी पड़ेगी अगर सचा ही जाननी है तो जैसे की इस और्गनाइजेशन में अगर तरक्की पानी है तो अपने मेरिट से पाओ आज तुम्हें अपनी एक लौती पॉलिसी तोड़नी पड़ेगी मैं तुम्हारा मूह तोड़ दूँगा तुम्हारे पास सिर्फ एक ही मिनट है एक ही मेरिट लाइफ बचाने के लिए एक क्यूं सौधा तो दोगा हुआ था मेरा और मेरे बॉस का यू नो उस रात मैंने वाकई में देखा कि तुम इस और्गनाइजेशन में कितने बड़े चमचे हो जिस तरह ही से तुम सीओ के पीछे लपक के भागे थे अरे यह तो सब बरबाद कर देगा बहुत गुसा रहे तुमें क्यूं? तो क्या तुम्हारी बीबी और तुम्हारी बॉस की बीबी को तुम्हारी बॉस की आफेर के बारे में पता है? प्रमोशन पाने के लिए खुद को इतना गिराना आसान काम नहीं होता मैं पूछ रहा हूँ वाट इसका है आज तुमें सरफ एक को चुनना होगा या तो अपनी जॉब को या तो अपनी मेरेड लाइफ को आप तुम्हारे पास कुछ नहीं बचा जिससे तुम मेरे को तरा सको तुम्हारी पॉलिसी तुम्हारे खुद काम नहीं आएगी मैं पूछ रहा हूँ वो डिस्क कहा है चलो मैं तुम्हें बता देता हूँ कि वो कहा है और वाकई में यही तो मजा है तुम्हारी और तुम्हारे बॉस की बूर रात पाली डिस्क मैंने एक तुम्हारी बीवी और एक तुम्हारे बॉस की बीवी को भेज़ दी है बाई उसने तो मुझे बरबाद कर दिया मेरी बीवी ने सारी वीडियो देख ली और मुझे टाइवर्स के लिए बोल दिया, लेकिन अब तू क्या करीगा, अपनी जॉब बचाएगा भी मेरिट ले जलना मादर चोट, अपना काम करना जाके जस तरह के सा तुमने सेनियों के पीछे जपकते लग नचान कि यह क्या था भगा भगाओं, लचार मशार लपक के लपक के लपक क्या मारी यर चलाम मारी अब भू दरहिड़ा है बस तुमारा रोने बाला नया पॉस कि अब अब टेस्कार, अब इसकार है, टेस्कार है पहचो.. म clone कि माई, उसमें तुमजे बेबात कर दिया मेरी बेभी ने सारी वीडियो देखे और मुझे डाइवर्स के लिए वोल जा लेकिन अब तू क्या करेगा अरे आप क्या है अब चलते है